हेलो स्टूडेंट्स, आज हम सॉल्व करने वाले हैं practice Set 1.3। तो बेसिकली इस प्रैक्टिस सेट में हम क्या करने वाले हैं, decimal representation of rational numbers. तो आपको पता है कि Rational नंबर्स जो होते हैं वो पी बाई क्यू के फॉर्म में होते हैं, उनको हम डेसिमल रिप्रेजेंटेशन में शो करने वाले हैं। देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, if we use decimal fraction while dividing the numerator of a rational number by its denominator, we get the decimal representation of a rational number. For example, seven upon four equals to one point seven five. आपको पता है कि ये सेवन अपॉन फोर जो है वो पी बाई क्यू के फॉर्म में है, दैट मीन्स वो क्या है, Rational नंबर है। मतलब हम क्या करने वाले हैं, न्यूमरेटर को डिनोमिनेटर से डिवाइड करने वाले हैं और उसको डिवाइड करने के बाद जो डेसिमल के फॉर्म में हमको जो आंसर मिलेगा उसको हम कहते हैं इसका decimal representation. In this case after dividing seven by four, that means यहाँ पे हम सेवन को फोर से डिवाइड करने वाले हैं, द रिमाइंडर इज जीरो। इसको जब हम डिवाइड करते हैं तो रिमाइंडर कितना आता है, जीरो आता है। Hence the process of division ends. जब हमको रिमाइंडर जीरो मिल जाता है तो हमारा डिवीजन का प्रोसेस क्या होता है, एंड हो जाता है। Such a decimal form of a rational number is called a terminating decimal form. जब हम न्यूमरेटर को डिनोमिनेटर से डिवाइड करते हैं और हमको रिमाइंडर क्या होता है, जीरो मिलता है, तो उसे हम कहते हैं terminating decimal form. We know that every rational number can be written in a non-terminating recurring decimal form. तो बेसिकली हम क्या करने वाले हैं, Rational नंबर को टू पार्ट्स में डिवाइड करने वाले हैं। कौन कौन से टू पार्ट्स? फर्स्ट होगा टर्मिनेटिंग डेसिमल फॉर्म। जब हमको रिमाइंडर जीरो मिलेगा तो ऐसे डेसिमल फॉर्म को हम कहेंगे टर्मिनेटिंग डेसिमल फॉर्म, और जब हमको रिमाइंडर जीरो नहीं मिल रहा है तो उसे हम कहते हैं non terminating recurring decimal form. तो इसको मैं आपको एग्जाम्पल के साथ बताती हूँ। तो देखो बेसिकली हम इसको कैसे लिख सकते हैं, Rational नंबर को हम टू पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं। फर्स्ट होता है terminating decimal form. Terminating decimal form का मतलब है जब हम डिवाइड करेंगे न्यूमरेटर को डिनोमिनेटर के साथ तो हमको रिमाइंडर क्या होगा, जीरो मिलेगा, तो उसे हम कहते हैं टर्मिनेटिंग डेसिमल फॉर्म। सेकेंड जो होता है वो होता है non terminating recurring decimal form. Non terminating का मतलब वो एंड नहीं होता है, तो वहां पे क्या होगा इस केस में, रिमाइंडर इज नॉट जीरो। ठीक है, जब रिमाइंडर जीरो नहीं होगा तो उसे हम कहते हैं non terminating recurring decimal form. अब मैं दोनों का एक एक एग्जाम्पल ले लेती हूँ, एक टर्मिनेटिंग का और एक नॉन टर्मिनेटिंग का। तो सबसे पहला हम एग्जाम्पल लेते हैं हम इसका फर्स्ट एग्जाम्पल लेते हैं, जिसे हमने लिया सेवन अपॉन फोर, ठीक है। तो सेवन अपॉन फोर में हमको क्या करना होता है, हमको न्यूमरेटर को डिनोमिनेटर से डिवाइड करना होता है। तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं, ये हो जाएगा सेवन, हम यहाँ पे लिखेंगे और फोर जो होगा ये डिविजर के प्लेस पे होगा। अब हम इसको डिवाइड कर लेते हैं और चेक कर लेते हैं कि ये टर्मिनेटिंग डेसिमल फॉर्म है या non terminating recurring decimal form है। तो ये हम डिवाइड करते हैं तो ये हो जाएगा फोर वन ज़ा फोर। अभी हमने इसको माइनस किया तो, तो सेवन में से फोर माइनस किया तो हमको मिला थ्री, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे एक डेसिमल पॉइंट लगाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे भी एक लगा देते हैं डेसिमल पॉइंट और यहाँ पे हमको जीरो लगा देते हैं, क्योंकि ये जीरो जो होते हैं वो काउंटेबल नहीं होते हैं। तो, तो अगर हमने यहाँ पे डेसिमल पॉइंट लगाया तो जिसके जस्ट ऊपर भी आप डेसिमल पॉइंट लगा दीजिए और यहाँ पे आप कितने भी जीरोस चाहिए, जितना आपको रिक्वायर्ड होगा, जितनी जरूरत होगी इसको सॉल्व करने के लिए, उतने जीरोस आप ऐड कर सकते हैं। तो ये हमने टू जीरोस यहाँ पे डेसिमल पॉइंट लगाया, यहाँ डेसिमल पॉइंट लगाया और हमने यहाँ पे कुछ जीरोस बढ़ा दिए। अभी ये जीरो जो है इसको हम यहाँ पे लिखते हैं तो ये हो गया थर्टी। तो फोर के टेबल में थर्टी नहीं आता है तो ये हम लिख सकते हैं फोर सेवन ज़ा ट्वेंटी एट। अब हम इसको माइनस करेंगे तो थर्टी में से ट्वेंटी एट को हमने माइनस किया तो हमको मिला टू, ठीक है। तो अभी भी हमारे पास कुछ है रिमाइंडर, तो ये ज़ीरो को भी हम यहाँ नीचे लिख लेते हैं तो ये हो जाएगा ट्वेंटी। अब हम इसको क्या कर सकते हैं, फोर के टेबल में ट्वेंटी आता है तो ये हम लिख सकते हैं फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी। ट्वेंटी में से ट्वेंटी माइनस किया तो ये हो गया ज़ीरो। That means हमारा रिमाइंडर कितना हो गया, ज़ीरो हो गया। तो अब हम इसको डेसिमल रिप्रेजेंटेशन के फॉर्म में हम कैसे लिख सकते हैं, हम लिख सकते हैं therefore seven upon four equals to one point seven five और इसका रिमाइंडर भी ज़ीरो आ गया है। That means ये जो एग्जाम्पल है ये हो जाएगा टर्मिनेटिंग डेसिमल फॉर्म का, क्योंकि यहाँ पे रिमाइंडर कितना आ गया, ज़ीरो आ गया। अब हम सेकेंड एग्जाम्पल लेते हैं। सेकेंड एग्जाम्पल में देखो हम यहाँ पे सेवन को डिवाइड करने वाले हैं सिक्स से, तो चलो ये हम डिवाइड कर लेते हैं। इसको हम लिख सकते हैं सेवन जिसको हम डिवाइड कर रहे हैं सिक्स से, ठीक है। तो अभी ये हम लिख लेते हैं सिक्स वन ज़ा सिक्स, ये हमने इसको माइनस किया, सेवन में से सिक्स को हमने माइनस किया तो हमको मिला वन, ठीक है। अभी ये वन तो नहीं जा सकता है सिक्स में, तो हमको यहाँ पे डेसिमल पॉइंट ऐड करने होंगे। तो एक डेसिमल पॉइंट हम यहाँ पे लगाएंगे और जस्ट इसके अबव हम यहाँ पे भी एक डेसिमल पॉइंट लगाएंगे। तो डेसिमल पॉइंट लगाने के बाद हम कितने भी ज़ीरो यहाँ पे बढ़ा सकते हैं, ठीक है। तो जितना रिक्वायर्ड होते हैं उतने ज़ीरो हम बढ़ा सकते हैं। तो ये हमने ज़ीरोज़ लिख दिए। अब ये ज़ीरो को हम लिखते हैं यहाँ, तो ये कितना हो गया, टेन हो गया। तो सिक्स के टेबल में टेन तो नहीं आता है, तो ये हम कर सकते हैं सिक्स वन ज़ा सिक्स।
चलो अब टेन में से हमने सिक्स को माइनस किया तो ये हमको मिल गया फोर। अब फोर मिला हमको तो अब एक और ज़ीरो को हम यहाँ पे लिख सकते हैं, तो ये हो गया फोर्टी। अभी सिक्स के टेबल में फोर्टी नहीं आता है तो हम लिख सकते हैं सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स। ठीक है, तो सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स लिखा। अब हम इसको माइनस करेंगे, फोर्टी में से हमने थर्टी सिक्स को माइनस किया तो ये हमको मिल गया फोर। ठीक है, अभी एक और ज़ीरो है उसको भी हम नीचे लिखेंगे तो ये हो गया फोर्टी। देखो यहाँ पे भी फोर्टी आया था और यहाँ पे भी फोर्टी आ गया। अगेन आप इसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं, आप सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स ही करेंगे और फोर्टी में से आप थर्टी सिक्स को माइनस करेंगे तो आपको क्या मिलेगा, फोर मिलेगा। That means आप इसको कितने भी यहाँ पे जीरो आप बढ़ाते जाओ, लास्ट में वो forty minus thirty six, forty minus thirty six यही आता रहेगा। ठीक है, that means ये जो सिक्स है ये कंटिन्यूअसली यहाँ पे रिपीट होता जाएगा। ठीक है, यहाँ पे हमको रिमाइंडर जीरो नहीं मिल रहा है तो इसे हम कहते हैं non terminating recurring decimal form. इसको हम कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं ये मैं आपको बताती हूँ। तो हम कैसे लिख सकते हैं, therefore seven upon six equals to, यहाँ आपको कितना मिला था one point one six six. That means आप जितना चाहो उतना भी आप आगे बढ़ाओ तो भी आपको क्या मिलने वाला है, सिक्स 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 जो है वो कंटिन्यूअसली यहाँ पे रिपीट होने वाला है। ठीक है, तो वो इसको हम कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं therefore seven upon six equals to one point one six और सिक्स के ऊपर हम बार लगाएंगे क्योंकि यहाँ पे वन पॉइंट वन जो है वो रिपीट नहीं हो रहा है, कंटिन्यूअसली सिक्स रिपीट हो रहा है। तो जो पर्टिकुलर नंबर जो है वो रिपीट होता है उसके ऊपर हम ये बार लगा देते हैं। ये बार का मतलब है कि जो सिक्स है वो यहाँ पे रिपीट हो रहा है। और ये जो डेसिमल रिप्रेजेंटेशन है इसे हम कहते हैं non terminating recurring decimal form. देखते हैं कि आपके टेक्स्ट बुक में और क्या क्या एग्जाम्पल दिए हुए हैं। फॉर एग्जाम्पल देखो ये पल हमने देखा कि सेवन अपॉन सिक्स को जब हमने डिवाइड किया तो ये one point one six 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 continuously repeat हो रहा है। ये जो डॉट डॉट है ये बताते हैं कि ये रिपीट हो रहा है, इसीलिए सिक्स के ऊपर हमने क्या किया, ये बार लगाया, ये एक डॉट लगाते हैं जो रिप्रेजेंट करता है कि ये एक non terminating recurring decimal form है। ये वाला देखो यहाँ पे सेकेंड एग्जाम्पल में हमको कितना दिया हुआ है, फाइव अपॉन सिक्स। तो फाइव अपॉन सिक्स में फाइव को जब आप सिक्स से डिवाइड करोगे तो आपको मिलेगा zero point eight three three three. तो यहाँ पे मीन्स थ्री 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 जो है वो रिपीट हो रहा है। तो थ्री के ऊपर हम ये बार लगाएंगे जो रिप्रेजेंट करेगा कि जो थ्री है वो नॉन टर्मिनेटिंग है। ठीक है, और ये जो है वो non terminating recurring decimal form को रिप्रेजेंट कर रहा है। कहीं भी अगर बार या डॉट लगा है that means वो नॉन टर्मिनेटिंग है, इसका मतलब है कि रिमाइंडर वहां पे जीरो नहीं है। थर्ड एग्जाम्पल में आप देखोगे माइनस फाइव अपॉन थ्री, तो माइनस रहेगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं, आप सिंपली उसको फाइव को थ्री से डिवाइड करो और उसके बाद लास्ट में फाइनल आंसर के टाइम में बस आप माइनस लगा लो, जैसा आप यूजुअली डिवीजन करते हैं बिल्कुल वैसा ही करना है। तो माइनस फाइव अपॉन थ्री को आप डिवाइड करेंगे तो आपको मिलेगा minus one point six six six. तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं सिक्स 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 यहाँ पे रिपीटिंग है, तो सिक्स के ऊपर हमने ये बार लगाया। फोर्थ एग्जाम्पल में आपको दिख रहा है कि ट्वेंटी टू अपॉन सेवन जो है, जब आपने इसको डिवाइड किया तो आपको मिलेगा point one four two eight five seven, one four two eight five seven. अगर आप ध्यान से देखेंगे तो one four two eight five seven जो है वो रिपीट हो रहा है। देखो यहाँ पे भी वही लिखा हुआ है, अगर ये सेट को आप देखेंगे one four two eight five seven, one four two eight five seven, ये वाला जो है ये रिपीट हो रहा है। जब एक सेट ऑफ नंबर जो है वो कंटिन्यूअसली रिपीट होता है तो हम बार जो है एक डॉट नहीं लगाते हैं, क्योंकि डॉट हम तब लगाते हैं जब वन नंबर रिपीट हो रहा है। जब एक सेट ऑफ नंबर्स जो है वो रिपीट होते हैं तो पर्टिकुलर सेट ऑफ नंबर के ऊपर हम ये बार लगाते हैं। जैसे ये one four two eight five seven के ऊपर हमने ये बार लगाया, इसका मतलब है कि ये सेट ऑफ नंबर्स जो है वो रिपीट हो रहे हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल है twenty three upon ninety nine. तो इसको जब आपने डेसिमल फॉर्म में कन्वर्ट किया तो आपको आया zero point two three two three. तो टू पे continuously two three two three repeat हो रहा है, that's why हमने क्या किया यहाँ पे टू थ्री के ऊपर बार ऐड किया है। ठीक है, तो यहाँ पे क्या हुआ है, similarly a terminating decimal form can be written as a non terminating recurring decimal form. तो सेवन अपॉन फोर जो है इसको जब हमने डिवाइड किया था तो हमको मिला था वन पॉइंट सेवन फाइव। तो वन पॉइंट सेवन फाइव के सामने हम जीरोस लगा सकते हैं कि जीरोस रिपीट हो रहे हैं, और हम जीरो के ऊपर हम ये ऐसा बार ऐड कर सकते हैं। तो जीरो को रिमाइंडर जीरो मिल जाता है तो सिंपली हम जीरो लिख के उसके ऊपर बार ऐड कर सकते हैं। इसका मतलब हम टर्मिनेटिंग को भी नॉन टर्मिनेटिंग के फॉर्म में शो कर सकते हैं।
अब हम स्टार्ट करते हैं सॉल्व करना practice Set 1.3। देखो यहाँ पे क्या दिया हुआ है, write the following rational number in decimal form. तो ये हमको Rational नंबर दिया हुआ है, इनको हमको डेसिमल फॉर्म में लिखना है।
देखो यहाँ पे क्या दिया हुआ है nine upon thirty seven, that means यहाँ पे हम नाइन को डिवाइड करने वाले हैं थर्टी सेवन से। तो यहाँ पे साइड में आपको थर्टी सेवन का टेबल लिख लेना है, तो अगर आप उसको डिवाइड करना इजी हो जाएगा। चलो अब हम स्टार्ट करते हैं इसको डिवाइड करना। तो यहाँ पे रफ वर्क में मैंने थर्टी सेवन का फाइव तक टेबल लिखा है, अगर और रिक्वायर्ड होगा तो हम लिखेंगे। तो ऐसे आपको अगर टेबल नहीं आता है, कोई बिगर नंबर है, तो साइड में उसका टेबल आप लिख के रखेंगे तो आपके लिए वो ईजी हो जाएगा सॉल्व करना। तो चलो अब हम इसको स्टार्ट करते हैं डिवाइड करना। तो यहाँ पे हम नाइन को डिवाइड करने वाले हैं थर्टी सेवन से, ठीक है। तो हमेशा आपको न्यूमरेटर को यहाँ लिखना है और डिनोमिनेटर को यहाँ पे लिखना है डिविजर के प्लेस पे।
तो ये हमने लिख लिया, अब हम इसको डिवाइड करने वाले हैं। तो देखो जब भी हम डिवाइड करते हैं तो यहाँ पे हम एक डेसिमल पॉइंट लगा के जीरोस जो हैं वो हम बढ़ा सकते हैं। जितने जीरो हमको रिक्वायर्ड है उतने जीरोस हम बढ़ा सकते हैं, क्योंकि इससे इसकी वैल्यू चेंज नहीं होती है। ये सेवन के टेबल में नाइन तो आता नहीं है, तो हम जीरो जा से स्टार्ट करते हैं। तो थर्टी सेवन जीरो जा जीरो ये हम लिख सकते हैं। ये हमने लिखा नाइन, ठीक है। और जो डेसिमल पॉइंट लगाते हैं जस्ट ऊपर आपको यहाँ पे एक डेसिमल पॉइंट लगाना होता है। अब हम जीरो को यहाँ लिखते हैं तो ये हो जाएगा नाइन्टी। अभी देखो नाइन्टी तो नहीं आ रहा है, आप यहाँ पे टूजा में कर सकते हैं। तो आप लिख सकते हैं थर्टी सेवन टूजा सेवेंटी फोर, ठीक है। अब आपको नाइन्टी में सेवेंटी फोर को माइनस करना है, तो ये हो जाएगा टेन, टेन में से फोर गया तो ये हो गया सिक्स, ये हो गया एट, एट में से सेवन आपने माइनस किया तो आपको मिला वन, ठीक है। अभी ये जो नेक्स्ट वाला जीरो है वो हम नीचे लिख लेते हैं, तो ये हो गया वन सिक्सटी। वन सिक्सटी को आप कहाँ पे सॉल्व कर सकते हैं, आप देख सकते हैं वन सिक्सटी नहीं है तो हम फोर ज़ा ले सकते हैं, ठीक है। तो ये हम लिख सकते हैं थर्टी सेवन फोर ज़ा वन फोर्टी एट, ठीक है। तो ये हमने लिख लिया, ये भी हम यहाँ पे माइनस कर लेते हैं। आप माइनस का साइन ऐड कर दो सब जगह। अभी यहाँ पे क्या होगा, टेन में से एट माइनस किया तो ये आपको मिलेगा टू, ये हो गया फाइव, फाइव में से फोर माइनस किया तो आपको मिला यहाँ पे वन, ठीक है। अभी नेक्स्ट वाला जो जीरो है उसको आप लिख सकते हैं यहाँ पे, तो ये हो गया वन ट्वेंटी। अभी आप वन ट्वेंटी को कैसे सॉल्व कर सकते हैं, वन ट्वेंटी ही नहीं है तो आप ये थ्री जा वाले को यूज कर सकते हैं। तो थर्टी सेवन थ्री जा वन वन वन, ठीक है। अब आप इसको माइनस करेंगे, टेन में से वन माइनस किया तो ये हो जाएगा नाइन, ये वन हो गया था तो वन में से वन माइनस किया, इधर भी जीरो आ जाएगा, इधर भी जीरो आ जाएगा। That means that means ultimately आपको क्या मिला, नाइन। और आप यहाँ पे देखेंगे तो आपने यहाँ पे नाइन से ही शुरू किया था, ठीक है, नाइन के साथ में आपने उसको जीरो ऐड किया था। तो अगेन आप देखेंगे कि यहाँ से आपने नाइन से शुरू किया था, अगेन आपको नाइन मिल गया। तो अगर आप यहाँ पे फिर इसको कंटिन्यूअसली जीरो लगाएंगे तो फिर ये टू फोर थ्री आएगा, उसके बाद अगेन नाइन आ जाएगा यहाँ पे। That means हमको यहाँ पे रिमाइंडर जीरो नहीं मिल रहा है, ठीक। देखो यहाँ पे नाइन आ गया, मतलब आपने जहां से शुरुआत की थी और वही सेम नंबर आ रहा है, that means अब ये नॉन टर्मिनेटिंग है, आपको यहाँ पे इसको स्टॉप करना होगा। तो अब हम इसको डेसिमल फॉर्म में कैसे लिख सकते हैं वो भी मैं आपको बताती हूँ।
हम इसको डेसिमल फॉर्म में लिख सकते हैं, therefore nine upon thirty seven equals to हमको क्या मिला था 0.243, और ये 243 के बाद हमको 9 मिला, that means again ये 243 यहाँ पे रिपीट होने वाला है। That means एक सेट ऑफ नंबर यहाँ पे रिपीट हो रहा है। जब set of, set of number repeat होते हैं तो उसके ऊपर हम ऐसे बार लगा देते हैं, ठीक है। मीन्स 243 रिपीटिंग, और ये हो जाएगा इसका आंसर। अब हम स्टार्ट करते हैं सॉल्व करना क्वेश्चन नंबर 2। तो यहाँ पे हम क्या करने वाले हैं, यहाँ पे हम 18 को डिवाइड करने वाले हैं 42 के साथ में, ठीक है। तो चलो ये हम स्टार्ट कर सकते हैं। तो देखो 18 के बाद में ऑब्वियसली 18 छोटा है 42 से, तो हम यहाँ पे डेसिमल पॉइंट लगा के कुछ जीरोस यहाँ पे हम बढ़ा देते हैं, ठीक है। स्टार्ट करते हैं जीरो से, क्योंकि ये स्मॉलर नंबर है 18, तो हम लिख सकते हैं 42 जीरो जा जीरो, ठीक है। तो ये हो गया 18 को हम एज इट इज लिख लेते हैं, और ये जो जीरो है ये हम यहाँ पे लिखते हैं, तो ये हो जाएगा 180, ठीक है। यहाँ पे डेसिमल पॉइंट है तो इसके जस्ट एबो हम यहाँ पे भी एक डेसिमल पॉइंट ऐड कर देते हैं। तो अब ये हो गया 180। अब हम इसको स्टार्ट करते हैं सॉल्व करना। आप चाहें तो रफ वर्क के लिए आप यहाँ पे 42 का टेबल भी लिख सकते हैं। तो 42 को आप डिवाइड करेंगे तो आप देखेंगे कि 42 फोर ज़ा होता है 168, ठीक है। 168 आपने लिख लिया। अब आप इसको माइनस करेंगे तो ये आपको मिलेगा 10 में से 8 माइनस किया तो ये आपको मिलेगा 2, और यहाँ पे ये हो गया 7, 7 में से 6 माइनस किया तो आपको मिलेगा 1। अभी आप नेक्स्ट वाला 0 यहाँ पे लिख सकते हैं, तो ये हो गया 120। अब 120 है मतलब आप लिख सकते हैं 42 टू ज़ा 84, ये आप लिखेंगे। उसके बाद आप इसको माइनस करेंगे। अब आप इसको माइनस करेंगे तो ये हो जाएगा 10 में से 4 आपने माइनस किया तो आपको मिलेगा 6, ये बन गया था 11। 11 में से 8 माइनस करेंगे तो आपको मिलेगा 3। अब आप ये नेक्स्ट वाला जो 0 है वो भी यहाँ पे लिख सकते हैं, तो ये हो गया 360। 360 हो गया, it means आप लिख सकते हैं 42 एट ज़ा, ये हो जाएगा 336। बच्चों इसके लिए आप साइड में एक 42 का टेबल लिख लेना तो आपके लिए इजी हो जाएगा, ठीक है। अब आप इसको माइनस करेंगे तो ये हो जाएगा 10 में से आपने 6 माइनस किया तो आपको मिलेगा 4, ये हो जाएगा 5, 5 में से 3 माइनस किया तो ये हो जाएगा 2। उसके बाद आप ये जो नेक्स्ट वाला 0 है ये भी आप लिख सकते हैं, तो ये हो जाएगा 240। 240 हो गया, it means आप लिख सकते हैं इसको थोड़ा सा और आप बढ़ा सकते हैं, तो ये हो जाएगा 42
फाइव ज़ा हम लिख सकते हैं two hundred and ten. Two hundred and ten इसको आप माइनस करेंगे, जीरो में से, में से जीरो आपने माइनस किया तो आपको मिलेगा यहाँ पे जीरो, और फोर में से वन माइनस किया तो आपको मिलेगा थ्री। अभी भी ये क्या है, रिमाइंडर जीरो नहीं आया है, आपको यहाँ पे और जीरोस आप यहाँ पे बढ़ा सकते हैं, ठीक है। तो ये और जीरोस हमने बढ़ा दिया। अभी एक नेक्स्ट जीरो को फिर से हम नीचे लेके आते हैं तो ये हो जाएगा थ्री हंड्रेड। पर जो यहाँ पे आप जितने चाहे उतने जीरोस बढ़ा सकते हैं, ठीक है। और अगर एक दो जीरो एक्स्ट्रा भी बच जाते हैं, अगर यहाँ पे यूज नहीं हुए तो भी उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये हो गया थ्री हंड्रेड। अभी नेक्स्ट हम क्या कर सकते हैं, फोर्टी टू सेवन जा हम लिख सकते हैं टू हंड्रेड एंड नाइन्टी फोर, ठीक है। टू हंड्रेड एंड नाइन्टी फोर लिखने के बाद ये भी हमको माइनस करना है। अच्छा, एवरी टाइम आप यहाँ पे ये माइनस साइन लगा देना। चलो अभी हम इसको माइनस करते हैं, तो ये टेन में से फोर माइनस किया तो ये हो जाएगा सिक्स। अब ये नाइन हो गया था, नाइन में से नाइन माइनस किया तो जीरो हो गया। That means यहाँ पे कितना आ गया, सिक्स। अभी एक और जीरो को हम यहाँ ले आते हैं नीचे, तो ये हो जाएगा सिक्सटी। सिक्सटी हो गया तो सिक्सटी को हम क्या कर सकते हैं, हम लिख सकते हैं फोर्टी टू वन जा फोर्टी टू, ठीक है। ये हमने लिख लिया। अब हम सिक्सटी में फोर्टी टू को माइनस करते हैं तो ये हो जाएगा टेन में से टू माइनस किया तो ये हो जाएगा एट, और ये बन गया था फाइव। सो फाइव में से फोर माइनस किया तो ये हो गया वन। तो ये देखो एटीन आ गया। अब आप यहाँ पे पैटर्न को आप देखो, यहाँ हो गया एटीन। अगर आप स्टार्टिंग में देखेंगे तो ये हमने एटीन से ही यहाँ पे स्टार्ट किया था। देखो यहाँ पे भी एटीन था, हमने यहाँ पे एटीन लिया था, और ये क्या हो गया, फिर से हमको एटीन मिल गया। That means अगर हम इसको कंटिन्यू करेंगे नेक्स्ट तो भी हमको क्या मिलने वाला है, यही सेम पैटर्न मिलने वाला है। जब भी यहाँ के नंबर जो हैं वो यहाँ पे रिपीट होने लगते हैं तो आप, आपको अपना डिवीजन को स्टॉप करना है। That means आपको आपके सेट ऑफ नंबर्स मिल गए हैं। तो इसके साथ ही हमने डिवीजन तो कंप्लीट कर लिया है। अब हम देखते हैं कि इसको डेसिमल फॉर्म में कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं। देखो इसको हम डेसिमल फॉर्म में कैसे लिखेंगे, हम ये लिख सकते हैं therefore eighteen upon forty two equals to जो जो नंबर हमको यहाँ पे मिले थे four two eight five seven one, वो हम यहाँ पे लिख लेते हैं। तो ये हो जाएगा point four two eight five seven one, और ये तो इसके ऊपर हम यहाँ पे एक बार ऐड कर देते हैं, ठीक है। ये बार जो है वो रिप्रेजेंट कर रहा है कि four two eight five seven one it is a set of number जो क्या हो रहा है, रिपीट हो रहा है, और ये क्या होंगे, non terminating recurring decimal form होंगे।
स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री। तो चलो अब हम डिवाइड करना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे नाइन जो है वो हम लिख लेते हैं। न्यूमरेटर को हमको यहाँ पे लिखना होता है और डिनोमिनेटर को इधर लिखना होता है, ठीक है। दैट मीन्स डिनोमिनेटर से हम न्यूमरेटर को डिवाइड करें। तो यहाँ पे हम डेसिमल पॉइंट लगा के कुछ जीरोस यहाँ पे हम बढ़ा सकते हैं, जितने ज़रूरत हो आप बाद में भी जीरोस को ऐड कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे हम इसको डिवाइड करने वाले हैं। तो चलो अब हम स्टार्ट करते हैं फोर्टीन का टेबल। तो फोर्टीन के टेबल में ऑब्वियसली नाइन तो आता नहीं है, तो हम जीरो ज़ा से स्टार्ट करेंगे। तो ये हो जाएगा फोर्टीन जीरो ज़ा जीरो, तो ये हो जाएगा नाइन, और ये जीरो जो है इसको हम यहाँ पे लिख लेते हैं, तो ये हो जाएगा नाइन्टी। इसके जस्ट एबो हम यहाँ पे भी एक डेसिमल पॉइंट ऐड कर लेते हैं। फोर्टीन का टेबल तो आपको आता ही होगा, अगर नहीं आता है तो आप यहाँ पे साइड में भी लिख सकते हैं। तो ये हम कर लेते हैं फोर्टीन सिक्स ये हो जाएगा एटी फोर, ठीक है। अब आप यहाँ पे लिखेंगे एटी फोर। अभी आप नाइन्टी में एटी फोर को माइनस करेंगे तो आपको मिलेगा सिक्स, ठीक है। अब आपको नेक्स्ट वाला जीरो जो है वो नीचे लिखना है, तो ये हो जाएगा सिक्सटी, ठीक है। अभी सिक्सटी को आप कैसे कर सकते हैं, आप लिख सकते हैं फोर्टीन फोर ज़ा फिफ्टी सिक्स। यहाँ पे आप इसको माइनस करेंगे तो सिक्स से फिफ्टी सिक्स को आप माइनस करेंगे तो आपको मिलेगा फोर, ओके। अब आप ये नेक्स्ट वाला नंबर लिखेंगे तो ये हो जाएगा फोर्टी, ठीक है। तो फोर्टी किया तो आप लिख सकते हैं फोर्टीन टू ज़ा ट्वेंटी एट। अब आपको फोर्टीन में से आप ट्वेंटी एट को माइनस करेंगे तो ये आपको मिलेगा टू और ये हो जाएगा वन, ठीक है। उसके बाद एक और जो नेक्स्ट वाला ज़ीरो है वो भी आप लिखेंगे तो ये हो जाएगा वन ट्वेंटी, ठीक है। वन ट्वेंटी हो गया। तो अब आप लिख सकते हैं फोर्टीन एट ज़ा ये हो वन टू, ठीक है। अभी आप इसको माइनस करेंगे तो टी में वन वन टू को आप माइनस करेंगे तो ये आपको मिलेगा एट, ठीक है। अभी आप यहाँ पे फिर से ये नेक्स्ट वाला ज़ीरो जो है उसको नीचे लेके आओगे तो ये हो जाएगा एट्टी। एट्टी करोगे तो आप लिख सकते हो फोर्टीन फाइव ज़ा, ठीक है। अभी आप इसको फिर से माइनस करेंगे तो एट्टी में से आपने सेवेंटी माइनस किया तो ये आपको मिलेगा टेन। अभी ये फिर से आप ये जो ज़ीरो है इसको आप ला सकते हैं नीचे, तो ये हो जाएगा जीरो। अब ये हो गया हंड्रेड। तो हंड्रेड को आप कैसे कर सकते हो, आप लिख सकते हो फोर्टीन सेवन जा, आप यहाँ पे लिख सकते हो नाइन्टी एट, ठीक है। नाइन्टी एट को आप माइनस करोगे तो आपको मिलेगा टू। अब ये नेक्स्ट वाला जो जीरो है ये भी हम लिख लेते हैं, ठीक है। तो ये हो गया ट्वेंटी, ओके। तो ट्वेंटी मीन्स आप लिख सकते हैं फोर्टीन वन जा फोर्टीन, इसको आप माइनस करेंगे तो आपको मिलेगा सिक्स, ठीक है। अभी देखो यहाँ पे सिक्स आया था, ठीक है, सिक्स से सिक्सटी बना था, तो यहाँ के कोई भी नंबर अगर वापस आने लग गए that means वो सेम पैटर्न वहां पे रिपीट होने वाला है। तो देखो यहाँ पे सिक्स आ गए, तो आपको ये मत सोचना कि हमको कब स्टॉप करना है, आपको देखना होगा कि यहाँ पे कोई नंबर जो है जो ऑलरेडी आए हैं वो रिपीट तो नहीं हो रहे हैं। जैसे यहाँ पे सिक्स हो गया, अभी हम इसको क्या करेंगे, सिक्सटी करेंगे तो उसके आगे का जो पैटर्न है वो सेम वे में हम वहां पे उसको माइनस करने वाले हैं, डिवाइड करने वाले हैं। सो यहाँ पे सिक्स आ गया, that means अब हमको यहाँ पे इसको स्टॉप करना होगा, that means ये जो नंबर है वो रिपीट होने वाले हैं, ठीक है। तो अब हम इसका कंक्लूजन लिख सकते हैं इसको यहाँ पे स्टॉप करके, क्योंकि ये एक non terminating recurring decimal form है। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं therefore nine upon fourteen equals to zero point, यहाँ पे जो भी नंबर आए थे आपके वो आप लिख सकते हैं, तो ये हो जाएगा zero point six four two eight five seven one. That means ये जो नंबर है वो रिपीट होने वाले, ये सेट ऑफ नंबर रिपीट होने वाले हैं। तो इसके ऊपर हम यहाँ पे बार ऐड कर देते हैं कि ये नंबर यहाँ पे रिपीट हो रहे हैं और का आंसर करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो चलो इसको हम डिवाइड कर लेते हैं। तो ये हो जाएगा, यहाँ पे हम वन जीरो थ्री जो है इसको हम डिवाइड करने वाले हैं फाइव से। तो चलो स्टार्ट करते हैं डिवाइड करना। ये हो जाएगा फाइव टू ज़ा टेन। अभी ये हमने टेन में से टेन को माइनस किया तो ये हो गया जीरो, ठीक है। ये थ्री को हम यहाँ पे लिख लेते हैं, ठीक है। अभी ये थ्री जो है वो स्मॉलर है फाइव से, डिवाइड नहीं होगा, ठीक है। तो हम यहाँ पे एक डेसिमल पॉइंट लगा के एक जीरो बढ़ा देते हैं। अभी देखो ये फाइव के टेबल में थ्री तो आता नहीं है, ठीक है। तो ये हम क्या क्लोजा से लिख सकते हैं, तो ये हो जाएगा फाइव जीरो जा जीरो, ठीक है। यहाँ पे क्या हो गया, थ्री में से हमने जीरो माइनस किया तो ये हो जाएगा थ्री। अभी जो डेसिमल पॉइंट है उसके जस्ट ऊपर हमको यहाँ पे एक डेसिमल पॉइंट ऐड करना होता है, ठीक है। अभी ये जीरो जो है उसको हम यहाँ पे लिख लेते हैं, तो ये हो जाएगा थर्टी। अभी नेक्स्ट स्टेप में हम क्या करेंगे, ये हो जाएगा फाइव सिक्स थर्टी।
अभी थर्टी में से थर्टी हम माइनस करेंगे तो हमको कितना मिल गया, जीरो मिल गया। दैट मीन्स हमको यहाँ पे रिमाइंडर जीरो मिल गया। इट मीन्स ये क्या है, टर्मिनेटिंग डेसिमल फॉर्म है, क्योंकि ये यहाँ पे टर्मिनेट हो गया। टर्मिनेट का मतलब होता है एंड हो गया है। तो ये है देयरफॉर वन जीरो थ्री जो है उसको हमने फाइव से डिवाइड किया तो हमको कितना मिला, ट्वेंटी पॉइंट सिक्स मिला। ठीक है, तो अब हम इसको इसके माइनस के फॉर्म में लिख लेते हैं, तो ये हो जाएगा minus one zero three divided by five equals to minus twenty point six और ये हो जाएगा इसका आंसर। लास्ट क्वेश्चन है, चलो ये भी हम डिवाइड कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम क्या करने वाले हैं, यहाँ पे हम डिवाइड करने वाले हैं इलेवन को थर्टीन से डिवाइड करने वाले हैं। ठीक है, तो ये कुछ डेसिमल पॉइंट लगा के हम कुछ जीरोस यहाँ पे हम बढ़ा सकते हैं। ठीक है, जितने रिक्वायर्ड जीरो होंगे उतने जीरोस हम यहाँ पे बढ़ा सकते हैं। अब ये हम डिवाइड करना, तो ये हम लिख सकते हैं थर्टीन जीरो जा जीरो। ठीक है, तो ये हो गया, हमने इसको माइनस किया तो ये कितना हो गया, इलेवन हो गया। ठीक है, अब ये जीरो को हमने यहाँ पे लिख लिया और ये डेसिमल पॉइंट के ऊपर यहाँ पे भी हमने क्या किया, एक डेसिमल पॉइंट ऐड कर लिया, तो ये हो गया वन हंड्रेड एंड टेन। अब इसको हम कर सकते हैं थर्टीन एट जा, हम लिख सकते हैं वन जीरो फोर। ठीक है, अभी वन हंड्रेड एंड टेन में वन हंड्रेड एंड फोर को हमने माइनस किया तो हमको कितना मिला, सिक्स। अभी ये जीरो को हम नीचे ले आते हैं तो ये हो जाएगा सिक्सटी। सिक्सटी हुआ तो हम लिख सकते हैं थर्टीन फोर जा फिफ्टी टू। ओके, ये हमने लिख लिया। अभी सिक्सटी में से फिफ्टी टू को हमने माइनस किया तो ये हमको मिला एट। ठीक है, अभी एक नेक्स्ट वाला जीरो है उसको भी हम नीचे ले आते हैं तो ये हो जाएगा एटी। एटी हो गया तो ये हम लिख सकते हैं थर्टीन सिक्स इसको हम माइनस करेंगे तो ये हो जाएगा सेवेंटी एट को हमने माइनस किया तो ये हो जाएगा टू। ठीक है, अभी हम ये नेक्स्ट वाला जो जीरो है उसको भी हम ले आते हैं नीचे तो ये हो जाएगा ट्वेंटी। ट्वेंटी हो गया, इट मीन्स हम कर सकते हैं इसको थर्टीन वन जा थर्टीन। चलो ट्वेंटी में से थर्टीन को माइनस किया तो आपको कितना मिलेगा, सेवन। ठीक है, अभी नेक्स्ट वाला जो जीरो है वो भी हम नीचे ले आते हैं, ये वाला जीरो, तो ये हो जाएगा सेवेंटी। ठीक है, सेवेंटी लाया तो आप इसको लिख सकते हैं थर्टीन
फाइव ज़ा आप इसको लिख सकते हैं सिक्सटी फाइव। अभी सेवेंटी में से सिक्सटी फाइव को माइनस किया तो आपको कितना मिला, फाइव। अभी भी रिमाइंडर जीरो नहीं है तो यहाँ पे एक और जीरो हम ऐड कर सकते हैं, ठीक है। तो उसको हम यहाँ ले आते हैं नीचे, तो ये हो जाएगा फिफ्टी, ठीक है। तो ये हम लिख सकते हैं थर्टीन थ्री ज़ा, ये हो जाएगा थर्टी नाइन। अभी फिफ्टी में से थर्टी नाइन हमने माइनस किया तो ये टेन में से नाइन गया तो हमको मिला वन, और यहाँ पे ये हो गया फोर, फोर में से थ्री माइनस किया तो हमको मिल गया वन। तो आप देख सकते हैं ये कितना हो गया, इलेवन हो गया। देख सकते हैं कि रिमाइंडर में आपको इलेवन मिला है और यहाँ पे आपने इलेवन से ही स्टार्ट किया था, ठीक है। तो अगर आप ये अगर कंटिन्यू करेंगे डिवीजन तो द सेम थिंग जो होगा वो आपका रिपीट होने वाला है। तो अब हम इसका फाइनल इसको डेसिमल फॉर्म में लिख लेते हैं। तो ये हम लिख सकते हैं therefore eleven upon thirteen equals to, ये जो नंबर्स हैं ये हम यहाँ पे लिख सकते हैं। तो ये हो जाएगा eleven upon thirteen equals to zero point eight four six one five three. तो ये हमको आफ्टर डिवीजन मिला था, ये हमने लिख लिया और सेम नंबर यहाँ पे रिपीट होने वाले हैं। तो यहाँ पे हम क्या करने वाले हैं, यहाँ पे एक बार ऐड कर देते हैं, ठीक है। और यहाँ पे ये जो क्वेश्चन है हमको माइनस में दिया था, इसके लिए जो फाइनल आंसर होगा वो हम माइनस में लिखेंगे। तो ये हम लिख सकते हैं minus eleven upon thirteen equals to zero point eight four six one five three, और इसके ऊपर जो है हम यहाँ पे बार ऐड कर देते हैं और उसके साथ में ही फाइनल आंसर में हम यहाँ पे माइनस ऐड कर देते हैं, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा minus zero point eight four six one five three और इसके ऊपर आपको बार लगाना है और ये हो जाएगा इसका आंसर। बच्चों इसके साथ ही हमने ये प्रैक्टिस सेट कंप्लीट कर लिया है। अब हम जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट में। मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इंस्टाग्राम लिंक दे दिया है, आप चाहें तो उसमें जाके हमें फॉलो कर सकते हैं। Thank you.